तो आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है उन लोगों के लिए जिनको hair fall का प्रॉब्लम है। देखो, hair fall काफ़ी कॉमन कंडीशन है, हर किसी को hair fall होता है और कोई भी वीडियो या कोई भी रेमेडी ऐसी नहीं है जो आपको कंप्लीट hair fall से बचा सके, क्योंकि hair fall तो होंगे पर हमारे हाथ में है कि उनको हम कैसे कम करें। ठीक है, जैसे मान लो अगर मैं नहाने गया और नहाते नहाते मेरे बहुत सारे hair fall हो गए, या फिर मैं कॉम कर रहा हूँ तो मेरे hair fall हो रहे हैं, या फिर मैं सो कर उठाऊँ तो बिस्तर में hair ही hair है, तो इस कंडीशन को हम कैसे रोकें? एक्सेसिव जो hair fall हो रहे हैं, लड़कों को क्या होता है, ऐसे बाल में ऐसे हाथ करने का शौक होता है, तो उस टाइम भी क्या होता है, hair fall होता है। तो ये एक्सेसिव hair fall कहते हैं। जब नॉर्मली आपके hair fall हो रहे हैं, बैठे बैठे hair fall हो रहे हैं, तो ये एक्सेसिव hair fall होता है और इसको हमें रोकना पड़ेगा, नहीं तो बॉल्डनेस आ जाती है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये hair fall होता क्यों है, हम इसे कैसे रोक सकते हैं, और साथ ही साथ हम देखेंगे हमारी स्किन से रिलेटेड जो हमारा फेस है, फेस पे ये जो ड्राइनेस है, ये जो डलनेस है, इसे हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं hair fall के बारे में। तो hair fall क्यों होता है? अब आपने सुना होगा जेनेटिक, जेनेटिक हेरिडिटी, मतलब अगर फादर को है तो सन को भी hair fall होगा, ये तो आपने सुना ही होगा। ठीक है, ऐसा होता भी है। तो ये एक कारण हो गया कि अगर पापा को लाइक प्रॉब्लम है तो आपके बच्चे को भी प्रॉब्लम होने के चांसेस हो सकते हैं। वो जेनेटिक है, वो हेरिडिटी है, वो कैरेक्टर का ट्रांसमिशन हुआ, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। सेकंड की बात करते हैं। सेकंड है हार्मोनल चेंजेस। देखो, हार्मोनल चेंजेस में क्या होता है, कई बार जैसे हमारे अंदर मेन जो हार्मोन होता है वो होता है टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोजन। जो फीमेल में हार्मोन होता है वो होता है एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोन, ठीक है, ऑक्सीटोसिन वगैरह, प्रोलैक्टिन वगैरह। तो हार्मोन अलग अलग होते हैं। अब हार्मोन जो है एक बैलेंस में होता है। अगर हार्मोन का बैलेंस ऊपर नीचे हो जाता है तो हमारे बॉडी में कई तरह के चेंजेस आते हैं, यहाँ तक कि hair fall होना भी स्टार्ट हो जाता है। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, एक एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आजकल की जो जनरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में रहती है। मैं भी स्ट्रेस में रहता हूँ, आप भी स्ट्रेस में रहते हो, हर कोई स्ट्रेस में रहता है। ठीक है, तो स्ट्रेस लेने की वजह से ह्यूमन बॉडी में एक हार्मोन रिलीज होता है जिसका नाम होता है कॉर्टिसोल, और उस कॉर्टिसोल की वजह से hair fall होता है। ठीक है, एक कारण ये भी हो गया। और जो hair fall होता है ये लड़कों में ज़्यादा देखने को मिलता है। कभी मैंने तो कहीं नहीं देखी कि कोई महिला बिल्कुल ही बाल नहीं है, पर लड़के बिल्कुल एकदम साफ हो जाते हैं। तो मेन में काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है hair fall as compare to females. कुछ विटामिन होते हैं जो कि ज़रूरी होते हैं, जैसे vitamin B twelve, biotin, these are the vitamin which are essential for hair growth, hair recovery. ठीक है, तो हमने देखा कि hair fall क्यों हो रहे हैं, या तो कोई हार्मोनल चेंज है, या कोई जेनेटिक चेंज है, या फिर बुढ़ापे के साथ जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है, जैसे जैसे बुढ़ापा आता जाता है, तो बुढ़ापे के साथ भी क्या होता है, hair fall होता है।
ठीक है, तो बुढ़ापे के साथ तो कॉमन है क्योंकि हर सेल की एक लिमिटेड टाइम है। जैसे आपकी रेड ब्लड सेल है जिसको बोलते हैं आरबीसी, आरबीसी काउंट, जो लोग नहीं जानते, जो मेडिकल के नहीं है, उनको मैं सिंपल सा बताता हूँ, आरबीसी आरबीसी। तो उसका लाइफ स्पेन होता है 120 दिन, 120 दिन के बाद आरबीसी मर जाती है। तो वैसे ही हमारी हर सेल का एक लाइफ स्पेन है, पर हमें क्या करना है, इनको प्रॉपर नरिश करके तो रखना है, प्रॉपर न्यूट्रिशन तो देना है, प्रॉपर विटामिन तो देना है, तभी तो ये ग्रो करेंगे, तभी तो ये आगे बढ़ेंगे। ठीक है, हर किसी को नीड है, आपको खाने की नीड है, अगर आप सुबह शाम खाना नहीं खाओगे तो आपके अंदर एनर्जी नहीं बनेगी। वैसे ही इन हेयर फॉलिकल्स को भी हमें एनर्जी देने की ज़रूरत होती है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा, विटामिन बी ट्वेल्व हो गया, बायोटिन हो गया, these are essential vitamin which are required to growth of hair follicle. ये एसेंशियल है जो कि हेयर फॉलिकल्स की ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। चलिए, तो हम बात कर रहे हैं guduchi ayruveda के प्रोडक्ट्स की, जहां पर इसके इंग्रेडिएंट मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले इंग्रेडिएंट आपको सारे आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट मिलेंगे। अब इस इंग्रेडिएंट्स में क्या फ़ायदा है, आयुर्वेदिक है तो एक बात तो ठान लो कि आयुर्वेदिक है तो टॉक्सिसिटी बहुत कम है, मतलब हमें नुकसान करने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं, पहली बात तो ये। दूसरा, यहाँ पर आपको क्या मिलेगा वो ध्यान से सुनिए। ये जो है आपको रिप्लेनिश करता है हेयर फॉलिकल को। हेयर फॉलिकल को रिप्लेनिश का मतलब होता है कि एक ऐसी स्किन जहां से आपका हेयर ग्रो हो रहा है उसको ये रिप्लेनिश करेगा। साथ ही साथ ये hair fall को कंट्रोल करता है और साथ ही साथ आपके स्काल्प को जो है मेंटेन करके रखता है, लाइक उसको डल ड्राई नहीं होने देता। ये जो टैबलेट्स होती है एक्चुअल में, ठीक है। साथ ही साथ ये मेलानोजेनेसिस को लाइक प्रमोट करता है। अब ये मेलानोजेनेसिस क्या है, यहाँ पर आपको इंक्लूडेड है, लिखा हुआ है कि it promote melanogenesis. तो ये इसका सबसे बड़ा फायदा है। मेलानोजेनेसिस क्या होता है वो ध्यान से सुनिएगा। मेलानिन एक पिगमेंट होता है जो कि आपकी स्किन के कलर के लिए मेंटेन होता है। मेलानिन पिगमेंट की वजह से स्किन का कलर ब्लैक होता है, डार्क होता है, ठीक है। तो अगर आपको आपके बाल, जो बाल है वो डार्क चाहिए, काले चाहिए, तो उसकी वजह से क्या, उसके लिए क्या जरूरी है, मेलानिन जरूरी है। तो ये मेलानोजेनेसिस करवाता है, मेलानिन का भी फॉर्मेशन करवाता है, आपके हेयर्स को ब्लैक रखेगा। साथ ही साथ प्री मैच्योर ग्रेइंग से बचाता है। प्री मैच्योर ग्रेइंग क्या होती है, बाल सफेद होना। 20 साल की उम्र से पहले बाल सफेद हो जाना, उसको हम कहते हैं प्री मैच्योर ग्रेइंग। तो उससे भी ये आपको बचाता है। तो ये जो केशिया का प्रोडक्ट है गुडुची, इसको मैं लास्ट वन मंथ से यूज़ कर रहा हूँ एंड इसमें आपको लाइक 90 टेबलेट्स मिलती है। पर डे आप थ्री टेबलेट्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और महीने भर तक ये चलती है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट है, ठीक है। इसके इंग्रेडिएंट मुझे अच्छे लगे और इसके जो स्पेसिफिकेशन है जो मैंने आपको बताया, जैसे कि मैंने आपको बताया replenish hair follicle, control hair fall and promote new growth of hair, ठीक है। स्काल्प को प्रोटेक्ट करके रखता है, विटामिन वगैरह की पूर्ति ये कर देता है। तो देखो, इस भीड़ भाड़ वाले टाइम में और इस ज़िंदगी के बिजी टाइम में हमें इतना टाइम तो मिलता नहीं कि हम हमारी स्किन की या हमारे बॉडी की केयर कर लें। कई लोग होते हैं जो जिम जाते हैं, वो बहुत अच्छे लोग होते हैं, उन्हें जाना चाहिए क्योंकि पहले शरीर बाद में सब कुछ।
तो मेरा ये कहना है कि अगर हम पूरी नहीं कर पा रहे कमी, विटामिन बी ट्वेल्व हमारी डाइट में नहीं आ पा रहा, होता है ना कई बार विटामिन बी ट्वेल्व हमारी डाइट में नहीं आ पा रहा, तो ये प्रोडक्ट्स आप ले सकते हैं और इन प्रोडक्ट्स को आप यूज़ करके देख सकते हैं, इनसे आपको इफेक्ट आएगा, ठीक है। अब सेकंड बात करते हैं स्किन की। ये जो हमारा फेस की स्किन है, इसकी इलास्टिसिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। इलास्टिसिटी का क्या मतलब होता है? देखो, आपने देखा होगा बूढ़े लोगों में ऐसे झुर्रियाँ पड़ जाती है, ऐसे स्किन जो उनकी लटक सी जाती है, गांव में बोलते हैं लटक गई, चमड़ी लटक गई, ऐसे बुढ़ापा आ गया, इस तरह से। तो अब इस स्किन की मेंटेनेंस को कैसे हम रखें, इसकी इलास्टिसिटी को कैसे हम मेंटेन रखें, तो इसके लिए यहाँ पर एक प्रोडक्ट है इनका, विटामिन सी का सीरम है guduchi Ayurveda का। इस विटामिन सी के सीरम में आपको क्या स्पेसिफिकेशन है, देखो सबसे पहला फायदा मैं बताता हूँ। अगर मैं बायोलॉजी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आपको इसको रिमूव करना है, ठीक है, ओपन करना है एंड then आपको ड्रॉप यूज करना है। अब इसका क्या फ़ायदा है वो देखते हैं एज कंपेयर टू अदर, क्योंकि सीरम तो बहुत सारे हैं, फिर why we shift on, why we move on guduchi Ayurveda. तो देखो ये जो सीरम है ये लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है, बाकी सीरम भी लिक्विड फॉर्म में होते हैं, फिर फर्क क्या है? ये जो सीरम है ये पतला है, और पतला है तो स्किन के ऊपर जब आप अप्लाई करोगे तो इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा, उसके अंदर चला जाएगा। आपने देखे होंगे कई सारे सीरम जो होते हैं थोड़े से थिक होते हैं, विस्कस होते हैं, गाढ़े होते हैं, तो वो जो है स्किन में पेनिट्रेट होने में टाइम लगाते हैं, पर ये जो है लिक्विड है और स्किन में इजीली पेनिट्रेट हो जाता है। तो ध्यान रखना, ये जो <clears throat> skin में पेनिट्रेट इजीली हो जाता है तो एक्शन भी इजीली दे देगा, अच्छा दे देगा, ठीक है। तो ये आपकी इलास्टिसिटी को मेंटेन करता है, पेनिट्रेट हो जाता है, इजीली एब्जॉर्ब हो जाता है। पर कई लोगों में देखने को मिलता है कि अगर आप ये प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो आयुर्वेद के तो खैर कोई साइड इफेक्ट होता नहीं है, पर अदर कंपनीज के अगर जो होते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, इरिटेशंस हो जाती है, रेडनेस वगैरह आ जाती है, पर ऐसा बहुत कम केस देख, केस में देखने को मिलता है, इलास्टिसिटी मेंटेन नहीं हो रही, तो उस कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं guduchi Ayurveda के प्रोडक्ट्स। और इन प्रोडक्ट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस लिंक पर आप क्लिक करोगे और जब ये प्रोडक्ट्स ऑर्डर करोगे तो आप Depth of Biology से सुनते हो ना ये सब, तो Depth of Biology जब आप वहाँ पे लिखोगे D E P T H O F B I O L O G Y, जब ये कैपिटल लेटर में आप बिना स्पेस दिए वहां पर लिखोगे COUPON CODE की जगह, तो आपको 11% DISCOUNT मिलेगा। तो ध्यान रखना 11% ऑफ मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ लिंक पे क्लिक करके ऑर्डर करने से। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन जाइए, दोनों प्रोडक्ट चेक कीजिए। और भी कई तरह के प्रोडक्ट है, देखो ayurvedic product is the best product ever. और और भी कई तरह के प्रोडक्ट है यहाँ पर, जैसे थायरोडिज्म को कंट्रोल करना, हाइपरथायरोडिज्म को कंट्रोल करना, ठीक है, कई तरह के प्रोडक्ट्स हैं और कई तरह के और भी प्रोडक्ट्स हैं, तो आपको देखोगे तो मज़ा आएगा। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, मैं यूज़ कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं आई मुझे, और कोई स्किन में इरिटेशन भी नहीं है पिछले एक महीने से, काफ़ी सही रिजल्ट है। मतलब लाइक टैबलेट्स का तो रिजल्ट है, इसको मैंने प्रॉपर टाइम से लिया है। और देखो टैबलेट्स जो है आपको प्रॉपर टाइम से लेनी चाहिए, क्योंकि एक दिन में अगर आप तीन टैबलेट लेते हो और दूसरे दिन अगर आप सिर्फ एक लेते हो तो फिर इसका इफेक्ट आपको नहीं दिखेगा। तो प्रॉपर आप फॉलो करोगे तो ही इफेक्ट दिखेगा। एक दिन में तीन, दूसरे दिन में तीन, ऐसे करते हुए इसमें नाइन्टी टैबलेट्स आती है।
ठीक है, तो यहाँ पर आपको मैंने इस guduchi Ayurveda की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और भी प्रोडक्ट्स है, कई तरह के प्रोडक्ट्स है, फैमिली में कई हेल्थ इशू होते हैं, तो मैं तो यही मानता हूँ कि अगर आयुर्वेदा पे अपन शिफ्ट होते हैं, चाहे थोड़ी देर बाद असर आए, चाहे तीन साल बाद असर आए, महीने भर बाद असर आए, पर असर जो आएगा वो आएगा और दूसरा साइड इफेक्ट नहीं आएगा। वहीं अगर मैं टैबलेट्स ट्राई करता हूँ तो जब मैं नॉर्मल टैबलेट्स लेता हूँ, जो इंग्लिश हिंदी में बोलते हैं, गांव में बोलते हैं अंग्रेजी दवाइयाँ, अगर मैं उन पर शिफ्ट होता हूँ तो वहाँ पे क्या होता है कि एक महीने का अगर मैं कोर्स लेता हूँ तो मेरा लीवर बहुत ही बुरी तरह डैमेज हो जाता है। और लीवर का बहुत सारा काम होता है जो कि ज़रूरी होता है, बाइल एसिड सिक्रेट करना, बाइल जूस सिक्रेट करना, मैं आपको बता नहीं सकता यहाँ पे क्योंकि कोई नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स भी हैं और कई सारे लोग भी देख रहे हैं, तो बायोलॉजी की बात ना करते हुए इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हैं। COUPON CODE आप लगा सकते हैं DEPTHOFBIOLOGY, जिससे आपको 11% DISCOUNT मिल जाएगा एंड then आप ऑर्डर कर सकते हैं। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। पहले तो मैंने आपको कारण बताया, फिर आपको मैंने इनके फ़ायदे बताए, इसके अंदर के इंग्रेडिएंट बताए और ये एसेंशियल है। ऐसे ही और वीडियो के लिए, ऐसी ही और फैक्ट वीडियो के लिए आप फॉलो कर सकते हैं Depth of biology को। आप हमारी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं जहां पर आपको ऐसी ही और फैक्ट वीडियो मिल जाएगी। काफ़ी फैक्ट वीडियो, जैसे फंगल इन्फेक्शन की फैक्ट वीडियो, काफ़ी कॉमन बीमारी है और बड़े परेशान हो जाते हैं लोग, तो भी सही नहीं होते और कई लोगों के सही हुए हैं। आप कमेंट सेक्शन चेक भी कर सकते हैं। Have a nice day, thank you, subscribe and share for more.